अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं सम नंबर तो नहीं है यह एक्जांपल है एक्जांपल स्टार्ट करने पे पहले इसमें डाउन स्ट्रीम और अप्स्ट्रीम वाला कंसेप्ट है तो सबसे पहले आपको क्या समझना है डाउन स्ट्रीम और अप्स्ट्रीम में सबसे पहले आपको एक point बहुत important समझना है जब भी downstream और upstream तो इसमें दो चीज़ का आपको ध्यान रखना है एक बार आपको समझना है speed of stream speed of stream मतलब पानी के भाव की speed और दूसरा आपको ध्यान में रखना है की speed of boat speed of boat अभी समझो कि पानी का direction यह साइड जा रहा है पानी का direction यह साइड है और boat की direction भी same direction है same direction होगा तो उसको बोलेंगे downstream मतलब पानी की speed और boat की speed सपोस्पोस बोर्ट की speed x है और पानी की speed water की speed y है तो हम बोलोगे तो आप बोलोगे सर एक्स प्लस y जो होगा वो time stream कहलाएगा क्या कहलाएगा downstream same way समझ लो पानी की direction और बोर्ट की direction opposite है तो आप बोलोगे सर इसमें कुछ नहीं x-y होगा मतलब boat की speed में से पानी की speed automatic उसमें से minus करके जो मिलेगा उसको upstream बोलते हैं same direction मतलब downstream जिसमें दोनों plus करने होते हैं और upstream में boat की speed में से पानी की stream की speed जो है वो तो सबसे पहले शुरूआत करते हैं let तो भी हम start करते हैं तो भी इसमें हमने क्या लिखा the speed of boat speed of boat in steel water be x km and the speed of stream of y km मतलब boat की speed x लिए है और stream की speed y लिए हुए बस इतना हमने लिखा इसके बाद आप बोलोगे सर अब क्या करना है अब हम start करते हैं समकी condition first condition पढ़ते हैं तो समकी first condition में बोला गया है the boat goes 30 km upstream for 30 km upstream जा रही है and 44 km downstream जा रही है in 10 hours तो आप बोलोगे according to first condition sir तो आप बोलोगे sir यहां पर देखो 30 km जो जा रही है distance पहले तो आप लिखो distance है 30 km speed है तो आप बोलोगे sir यहां पर upstream है upstream है तो आप बोलोगे x-y और यहां पर आप बोलोगे कि downstream है तो 44 और downstream आप बोल रहे है तो यहां पर लिखेंगे x-y और कितने hours में तो मिला के 10 hours में यह point आपको clear होना बहुत जरूरी है same way second condition पढ़ते है second condition में क्या दिया हुआ है तो आप बोलोगे sir second condition में जो दिया हुआ है 13 hours तो आप बोलोगे sir लिखो पहले 13 hours मतलब total 13 hours हुआ है time taken by boat is 13 hours तो अभी आप बोलोगे 13 hour it can goes 40 km upstream तो आप बोलोगे sir 40 km वो upstream जा रहा है 40 km तो आप लिखोगे यहां पर 40 km upstream x-y same way वो आगे बुला गया है कि यहां पर 55 km downstream 55 km downstream तो आपके माइन में आना चीह सर यहां पर 55 लिखेंगे और x plus y जैसे यह हमारा complete होगा तो आप बोलोगे sir इतना तो हमें clear हो गया तो हम क्या करेंगे अभी यह हमारा linear equation ready हो गया linear equation को अभी हम reducing form में लिखके solve करने का try करेंगे तो अभी हम let कर रहे है let 1 upon फेले minus है तो minus लिखते है 1 upon x minus y is equal to a x plus y is equal to b तो आप बोलोगे sir यहां पर लिखोगे 30 a plus 44 b is equal to 10 यह ध्यान रखना textbook में थोड़ा assumption आगे पीछे लिया है तो confusion मत होना answer same ही आएगा same way 40 a plus 55 b is equal to 13 तो अभी आप बोलोगे sir multiply करना equation को equal करना है as a animation method यह equation 1 हो जाएगा यह equation 2 हो जाएगा तो आप बोलोगे sir animation method से आपको multiply करना है जैसे हम multiply करेंगे तो आप बोलोगे sir यहां x के coefficient को हम equal करेंगे हमारे x की जगह यहां क्या बूला जाएगा तो आप बोलोगे sir आप x की जगह यहां बोलोगे a के coefficient को तो पहले वाले equation को 40 से multiply करेंगे दूसरे वाले equation को आप बोलोगे सर आप multiply करोगे किस से 30 से ओके तो अभी हम आगे चलते तो यहां लिखेंगे multiply करते करते हमारा पहुंच जाएगा 1200A 44 x 40 तो आपका होगा 1760B और यहां हो जाएगा 400 सेम वे नीचे लिखेंगे 40 x 30 तो 1200A प्लस 55 x 30 तो आप बोलोगे सर होगा 1650B is equal to 390 यह हो जाएगा equation 3 और यह हो जाएगा equation 4 अभी हमें लिखा subtract the equation 4 from equation 3 तो हम equation लिखना शुरू करते हैं 1200A प्लस 1760 B is equal to 400 1200A plus 1650B is equal to 390 यहां minus करेंगे तो sign सारी change हो जाएगी constant यहां है तो यहां सारी sign change होगी तो अभी आएगा answer यह तो cut हो जाएगा 1760 में से 1650 माइनस करेंगे तो 110B आएगा यहां आएगा constant 10 आएगा 400-390 same way B is equal to 10 upon 110 तो B is equal to आएगा 1 upon 11 जैसे 1 upon 11 आएगा तो हमारा एक answer ready हो गया है तो आप बुलोगे sir हब क्या करेंगे तो हमारा पूराना डायलोग है put B is equal to 1 by 11 in equation आपको कौन से वाले में रखना है तो आप बुलोगे sir equation 1 तो यहां लिखेंगे 30A plus 44 B is equal to 10 आप बुलोगे sir कहां से लेकिया है तो उपर equation 1 आपको दिखी रहा है same way यहां लिख दिया 30A plus 44 और B की जगल लिखा जाएगा 1 upon 11 is equal to 10 30A plus यहां कट हो जाएगा 4 हो जाएगा 4 is equal to 10 30A is equal to 10 minus 4 6 by 30 A is equal to 1 upon 5 तो हमारे पास 2 equation के answer ready हो गए तो आप बोलोगे sir अब क्या करना है तो आपको वो दिखाता हूँ मैं आगे वाला तो आपको clear होगा कि हमने क्या let किया था A को और क्या B को तो आप बोलोगे sir अबने यह let किया था तो आप बोलोगे sir लिखो इसमें value put करो 1 upon x minus y is equal to A की जगा आप बोलोगे सीधा लिखो sir 1 by 5 cross multiplication करेंगे तो आप बोलोगे sir यहां हो जाएगा 5 और x minus y यह हमारा एक खतम हुआ अभी same way दूसरा करते हैं तो आप देखोगे sir यहां 1 upon x plus y है y की जगा हमने b की जगा हमने क्या लिखा 1 upon 11 cross multiplication same way तो आप बोलोगे 11 is equal to x plus y जैसे यह point complete होता है तो आप बोलोगे sir यह तो फिर से एक equation आ गया हाँ यह दोनों equation को simplify करेंगे बाद में हमारा साम आएगा तो हमारा 1, 2, 3, 4 equation हो गये अभी इसको equation 5th नाम देंगे है adding equation 3 and 4 आप बोलोगे sir ऐसा क्यों किया तो ध्यान से आप देखोगे तो यहाँ equation में यहाँ पर minus है और यहाँ पर plus है और y के coefficient दोनों same है तो आप लिखोगे यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ add करके हम यहाँ लिख रहे तो लिखेंगे x minus y is equal to 5 x plus y is equal to 11 solve करते यह yy cut हो जाएगा यह 2x हो जाएगा और यह हो जाएगा 11 plus 5 is equal to 16 16 divided by 2 तो x is equal to हो जाएगा 8 same way put x is equal to 8 in equation number आप बोलोगे सर 5 में लिख दो तो 5 equation क्या है x minus y is equal to 5 तो आप बोलोगे सर यहाँ पर equation x की जगा आप value put करोगे क्या 8 y का हमें पता नहीं है is equal to 5 y is equal to 5 minus 5 minus 8 तो आजाएगा 3 यह minus 3 तो y is equal to हो जाएगी 3 तो अभी आप बोल सकते हो कि सर अभी बोट की स्पीड आपड़ी finally आ गई हमारी आप बोलोगे सर अभी हमारी finally बोट की स्पीड आ गई आप बोलोगे the speed of boat 8 km per hour and the speed of stream is equal to 3 km per hour यह हमारा final answer होगा I hope कि आपको यह समझ में आया होगा